अच्छा, तो अब जो है वो बच्चे हमने स्टार्ट करना है chapter three search and investigation से रिलेटेड है। अब चूंकि ये टाइटल ही इसका बता रहा है कि ये पुलिस की पावर्स के बारे में है कि जो Control of Narcotic Substance Act के अंडर जितने भी ऑफेंस कमिट होते हैं उसमें सर्च एंड इन्वेस्टिगेशन के अख्तियारात क्या हैं। ये ट्वेंटी टू थर्टी सिक्स ये सेक्शन है और ये टोटल जो है वो सिक्सटीन सेक्शन बनते हैं। ठीक है, हम इस सेक्शन के एंड पे जो है वो बेयर एक्ट उर्दू का है उसको भी रीड आउट करेंगे ताकि मजीद जो है वो क्लैरिटी हो जाए। तो आप लोग जो है वो अपने पास पेन बाल पॉइंट रखें, जो भी आपको प्रॉब्लम्स फेस आती हैं, जो भी आपको लग रहा है कि यहाँ पे हमें समझ नहीं आई है, आप नोट डाउन करते जाएं। At the end of this lecture I will give you ten minute, तो उसमें हम ये सारा डिस्कस कर लेंगे। अब ये सेक्शन जो है वो ट्वेंटी है, वो पावर टू इशू वारंट। ठीक है, अच्छा अब यहाँ पे आ, मैं कोशिश करती हूँ कि जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको हाईलाइट करती जाऊँ। अच्छा, ए स्पेशल कोर्ट, अच्छा अब यहाँ पे ना ये जो नारकोटिक ड्रग्स को डील करते हैं ना, वो ये एक स्पेशल सब्जेक्ट है और इसको स्पेशल कोर्ट ही जो है वो डील करते हैं। ठीक है, तो इनका मैं फाउंट भी बड़ा कर देती हूँ और इसको हाईलाइट भी कर देती हूँ। अच्छा चलें, special court may issue a warrant, यानी ये अथॉरिटी जो है वो स्पेशल कोर्ट के पास है। उसके बाद यहाँ पे एक वर्ड यूज हुआ हुआ है मे, तो मे का मतलब ये चीज होता है कि ये कोर्ट की डिस्क्रिप्शन है, ये मैंडेटरी नहीं है, ये कोर्ट के इख्तियारात हैं। जहाँ पे शैल का वर्ड आ जाए वो मैंडेटरी हो जाता है, जहाँ पे मे का वर्ड आ जाए वहां पे जो है वो डिस्क्रिशनरी हो जाता है। Issue a warrant of for the arrest of any person, यानी ये स्पेशल कोर्ट जो है वो उसके पास ये डिस्क्रिशनरी पावर है कि वो वारंट इशू कर सकती है for the arrest of any person whom it has reason, जिससे ये हो कि जिसके होम यानी उस स्पेशल कोर्ट के पास ये रीजंस हो, साउंड रीजंस हो टू बिलीव, यकीन करने की, that person यानी वो जो एनी पर्सन है have committed an offence punishable under this act, यानी उसने कोई एक ऐसा ऑफेंस कमिट किया है जो कि इस एक्ट के तहत पनिशेबल है। और फॉर सर्च, यानी वो वारंट इशू कर सकते हैं फॉर अरेस्ट के लिए and for search, and issue warrant for arrest, may issue warrant for arrest, इसको हम हाईलाइट कर देते हैं, और फॉर सर्च, ठीक है, और फॉर सर्च, सर्च के लिए भी कि अगर कहीं पर जो है वो इंफॉर्मेशन मिली है कि जी फलां जगह के ऊपर नारकोटिक ड्रग्स या जो है वो साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस या कंट्रोल सब्सटेंस रखी हुई है, तो उसकी सर्च का भी वारंट जारी कर सकते हैं, वेदर बाय डे और नाइट, डजेंट मैटर कि वो रात है या दिन है। ऑफ एनी बिल्डिंग, किसी भी बिल्डिंग की सर्च हो सकती है, एक मिनट, किसी बिल्डिंग की, प्लेस की, प्रीमिसेस की और कन्वेंसेस की। ठीक है, यानी कोई अहाता हो सकता है, कोई जगह हो सकती है, कोई इमारत हो सकती है, कोई सवारी हो सकती है, ठीक है, जिसके अंदर लेके जा रही हूँ। इन विच, जिसके अंदर he has, अब he has से मतलब वो कोर्ट की बात करें, he has reason to believe any narcotic drug, psychotropic substance or controlled substance substance in respect of which an offence punishable under this act have been committed is kept or concealed। यानी उस जगह के ऊपर या तो वो साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस, नारकोटिक ड्रग्स या फिर कंट्रोल्ड सब्सटेंस रखी गई हैं या कंसील की गई हैं, छुपाई गई हैं, ठीक है। तो उसके बारे में स्पेशल कोर्ट के पास ये अख्तियार है कि वो अरेस्ट का भी वारंट, वो वारंट जारी कर सकता है अरेस्ट करने के लिए उस पर्सन को जिसने रखा है या कंसील किया है, और उस जगह, बिल्डिंग, अहाता या सवारी को सर्च करने का वारंट भी दे सकता है। सेकंड क्लास है the officer to whom a search warrant is addressed, यानी जिस ऑफिसर को ये सर्च वारंट दिए जाते हैं shall have all powers of an officer acting under twenty one। अब सेक्शन ट्वेंटी वन हम रीड आउट करते हैं तो हमें आइडिया हो जाएगा कि जो आ, आ, इसकी जो पावर्स हैं, जिस ऑफिसर को ये सर्च वारंट जो इशू कर रहा है या फिर अरेस्ट वारंट, उसके पास ट्वेंटी वन के अंदर कौन कौन सी जो पावर्स हैं वो दी गई हैं, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे जो है वो मैंने मेन पॉइंट्स थोड़े से निकाले हैं तो हम इनको रीड आउट कर लेते हैं। अच्छा, एक मिनट, क्लियर और ड्राइंग, ठीक है। अच्छा, अब इसमें सबसे पहला जो पॉइंट मैंने निकाला हुआ है वो है an authority of a special court to issue a warrant of arrest and search warrant, यानी जो अथॉरिटी है वो स्पेशल कोर्ट के पास है कि वो सर्च वारंट और अरेस्ट वारंट इशू कर सकता है। The search of any building, यानी वो जो ऑफिसर, वो जो सर्च वारंट होगा वो किसके बारे में होगा, एनी बिल्डिंग की सर्च, प्लेस की सर्च, प्रिमिसेस अहाते की सर्च या फिर कन्वेंस सवारी की सर्च। एंड ऑफिसर, अब इसको थोड़ा सा हम लिख ले, officer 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 having warrant, ठीक है, having warrant shall E X E R C I S E exercise all powers given under section twenty one, ठीक है। अब यहाँ पे जो है वो मैंने इसको मजीद जो है वो इम्प्रोवाइज कर दिया है, रिफाइन कर दिया, अब आपको क्लियर समझ आ जाएगी, ठीक है। अब ये तीन जो पॉइंट्स हैं ये हमने निकाले हैं, एक तो अथॉरिटी स्पेशल कोर्ट की है, दूसरा जो सर्च वारंट मिलने हैं वो बिल्डिंग प्लेस प्रिमिसेस की हैं, और जो ऑफिसर है जिसने ये सर्च करनी है उसके पास सेक्शन ट्वेंटी की सारी इख्तियारात होंगे। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। अब मैंने इसको सारा आपको बड़े अच्छे से समझा दिया। अब मजीद भी हम उर्दू का बेयर एक्ट जो है उसको रीड आउट एक दफा कर लेते हैं ताकि मजीद जो भी एम्बिग्यूटीज हों वो क्लियर हो जाए।
अच्छा जी, अब ये देखें कि इसमें वारंट जारी करने का अख्तियार, पावर टू इशू वारंट, खसूसी अदालत यानी स्पेशल कोर्ट किसी ऐसे शख्स की गिरफ्तारी के लिए वारंट जारी कर सकेगी जिसके बारे में इसके पास इस अमर का यकीन करने की वजह मौजूद हो कि उसने इस एक्ट के तहत काबिल सजा जुर्म काबिल सजा किसी जुर्म का इर्तकाब किया है या किसी इमारत, जगह, अहाता या सवारी की, चाहे दिन के वक्त या रात के वक्त तलाशी के लिए, जिसके बारे में इसके पास इस अमर का यकीन करने की वजह मौजूद हो कि इसमें कोई नशा आवर दवा, जहन को मुतासर करने वाली शय या मुंजबत शय यानी कंट्रोल्ड सब्सटेंस। इसकी हमने डेफिनेशन बहुत अच्छे से देखी थी, कंट्रोल्ड सब्सटेंस, नशा आवर दवा और जहन को मुतासर करने वाली शय, जो मैंने लास्ट वीडियोस अपलोड की हैं उनमें बहुत अच्छे से हमने डिटेल में देखा था। और जो है वो फिर भी अगर आपको समझ नहीं आया बेटा तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। जिसकी निस्बत इस एक्ट के तहत काबिल सजा किसी जुर्म का इर्तिकाब किया गया हो, रखी या छुपाई गई है। सब क्लास टू है, ज़ैली दफा वन के तहत इस अफसर को जिसके नाम तलाशी का वारंट हो, दफा इक्कीस के तहत कायम मकाम अफसर के तमाम अख्तियारात हासिल होंगे। ठीक है, अब मेरे ख्याल में जो सेक्शन ट्वेंटी है वो आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया है। हमने इसके पॉइंट्स भी निकाल लिए, इसको इंग्लिश में भी देख लिया है, इसको उर्दू में भी देख लिया है, और ये जो पॉइंट्स वाला है वो भी जो है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो गया। इसी तरह से आपने जितने भी सेक्शन को रीड आउट करना है आपने इसी तरह से सेक्शंस निकाल लेने हैं। ठीक है, तो फिर जो है वो आपको किसी भी किस्म की प्रॉब्लम नहीं होगी, हर चीज जो है वो आपको क्लियर होती जाएगी। मजीद अब यहाँ पे आप ये देख लें कि पावर टू इशू वारंट हमने देख लिया, अब इसी चीज का रेफरेंस हम जो आगे सेक्शंस आ रहे हैं twenty one twenty two onward उसमें हम पढ़ेंगे। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया है, आगे नेक्स्ट जो आ, है जो है वो सेक्शन उसको अंडरस्टैंड करने में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। अब मैं जो है वो रिकॉर्डिंग को पास करती हूँ और जिन बच्चों को जो है वो एम्बिग्यूटी है, अगर कोई उनका क्वेश्चन है, आ, वैसे तो हमने बड़े डिटेल में किया लेकिन फिर भी अगर कोई क्वेश्चन है तो वो पूछ सकते हैं वन बाय वन।